हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हिमालय cystone के बारे में। तो गाइज़ हिमालय के Cystone tablet और सिरप दोनों ही तरह की मेडिकेशन आते हैं, दोनों ही तरह की मेडिसिन आती हैं। और गाइज़ अगर हम इसके फ़ायदे देखें, यानी हम बात करें इसके फ़ायदों की, तो ये एक ऐसी मेडिसिन होती है जो कि किडनी में जब किसी को स्टोन्स हो जाते हैं तो इन किडनी के स्टोन्स को निकालने का काम करती है। तो गाइज़ जैसा कि इसके नाम से आप देख पा रहे हैं Cystone, यानी किडनी के स्टोन निकालने वाली एक ऐसी दवाई जो कि हिमालय कंपनी के द्वारा बनाई जाती है। गाइज़ Cystone के नाम से आपको मार्केट में मिलती है और ये सिरप और टैबलेट दोनों ही फॉर्म में आती है। तो आप Cystone Syrup या Cystone tablet लेकर जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बात करें इसके बेसिक यूज़ की कि ये मेडिसिन के बेसिक यूज़ क्या रहते हैं, तो गाइज़ इसका जो बेसिक यूज़ है कि जब किसी को किडनी के अंदर स्टोन्स हो जाते हैं, यहाँ आप देख सकते हैं कि ये जो स्टोन्स हैं छोटे-छोटे, ये जब किडनी के अंदर बन जाते हैं और व्यक्ति को बहुत ज़्यादा पेन होता है किडनी के अंदर में, और धीरे-धीरे गाइज़ ये जो स्टोन्स होते हैं ये बड़े होने लगते हैं, तो उस समय पेशेंट की कंडीशन काफ़ी ख़राब हो जाती है, उनको इसको सर्जरी के थ्रू निकलवाना पड़ता है। तो इस तरह की बहुत सी प्रॉब्लम है जिनको मरीज़ को फेस करना पड़ता है। तो गाइस Cystone tablet या सिरप की बात करें तो ये टैबलेट या सिरप क्या करते हैं कि ये किडनी के अंदर बनने वाले जो स्टोन्स होते हैं इनको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़कर इनको यूरेटर की हेल्प से, मतलब यूरेटर के थ्रू ब्लैडर के रास्ते इसको पेशाब के साथ बाहर निकालने का काम करते हैं। दोस्तों ये जो स्टोन्स हैं इनको छोटे-छोटे स्टोन्स में तोड़ते हैं और इस यूरेटर को जो है इसकी मसल्स को रिलैक्स करते हैं, जिससे ये स्टोन आसानी से यूरेटर के थ्रू ब्लैडर में चले जाते हैं और ब्लैडर के थ्रू पेशाब के रास्ते से बाहर निकल जाते हैं। तो गाइज़ ये Cystone tablet या सिरप का जो है मेन यूज़ रहता है, इसके फ़ायदे होते हैं। दोस्तों ये किडनी में स्टोन्स वगैरह के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद सिरप होता है, काफ़ी फ़ायदेमंद टैबलेट होते हैं और आप इनको मेडिकल स्टोर से लेकर अपने डॉक्टर की सलाह से या फिर ओटीसी प्रोडक्ट की तरह यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों बात करें इसके डोज की कि इसकी डेली डोज क्या रहती है, तो गाइज़ अगर हम सिरप की बात करें तो आपको दो दो ढक्कन सिरप सुबह शाम और तीन टाइम तक लेना होता है, मतलब दो से तीन टाइम आप जो है इसको ले सकते हैं। तो इसकी जो डोज है गाइज़ वो पेशेंट की कंडीशन पर डिपेंड रहती है कि पेशेंट को कितनी प्रॉब्लम है, स्टोन्स कितने हैं और किस तरह का पेशेंट को स्टोन बना है। तो गाइज़ ये सारी चीज़ें इस पर डिपेंड रहती हैं डोज के बारे में।
जनरली टैबलेट की अगर हम बात करें तो आपको दो दो टैबलेट सुबह और शाम जो है लेने होते हैं गाइस। ये भी आप जो है मार्केट से लाकर इनको यूज़ कर सकते हैं। तो दो दो टैबलेट आप सुबह शाम लें और ये लगभग आपको शुरुआत के पंद्रह दिन तक लेने होते हैं। इसके बाद आप एक एक टैबलेट सुबह शाम जो है ले सकते हैं जब आपकी प्रॉब्लम कम हो जाती है। गाइज़ ये जो मेडिसिन है वो आपको 15 से 20 दिन में अपना काफ़ी अच्छा रिजल्ट देने लगती है। जो स्टोन्स की समस्या है ये धीरे धीरे ठीक होने लगती है, मतलब कि जो किडनी के अंदर स्टोन है ये धीरे धीरे छोटे छोटे टुकड़ों में टूटकर बाहर निकलने लगते हैं और फिर पेशेंट को जो है आराम होता है, पेशेंट जो है ठीक होने लगते हैं। दोस्तों बात करें इस मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट की, साइड इफ़ेक्ट इसके नहीं आते हैं क्योंकि गाइज़ ये एक आयुर्वेदिक मेडिसिन है तो इनके साइड इफ़ेक्ट वगैरह बहुत कम देखने को मिलते हैं। दोस्तों यहाँ कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है कि अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो इस सिरप को लेने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार एडवाइस ज़रूर करें और इस सिरप को लेने के बाद अगर आपको उल्टी मितली जैसी फीलिंग आती है तो फिर सिरप को लेना बंद कर दें या फिर अपने डॉक्टर से एडवाइस करके इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। दोस्तों मेडिसिन के लिए आपको कुछ सेफ्टी टिप्स फॉलो करने हैं कि आप जब भी सिरप या टैबलेट का कंटेनर लाते हैं तो इसको हीट से बचा के रखें, धूल से बचा के रखें, सूरज की गर्मी से बचाएं, धूप से बचाएं, जिससे कि ये मेडिसिन ख़राब ना हो और साथ ही बच्चों की पहुंच से दूर रखें। तो दोस्तों ये सारी बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। और जब भी आप मेडिसिन खरीदते हैं इसका एमआरपी सेक्शन ज़रूर चेक करें, कंपोजिशन वगैरह देखें, इसका एमआरपी देखें और इसका एक्सपायरी डेट ज़रूर चेक कर लें, जिससे आपको किसी तरह का नुकसान ना हो। दोस्तों ये मेडिसिन आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से यानी हर्बल जड़ी बूटियों से बना हुआ एक सिरप है या फिर ये ऐसे कह सकते हैं कि एक टैबलेट है। तो ये काफ़ी सेफ़ है और इसके जो साइड इफ़ेक्ट हैं वो भी पेशेंट को नहीं आते हैं। तो अगर आपको इस तरह की प्रॉब्लम है तो आप इसका जो है यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज़ ये था आज की इस वीडियो में Cystone tablet और सिरप के बारे में एक जानकारी वीडियो, जिसके कि Kidney Stones के लिए काफ़ी अच्छे फ़ायदे होते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और हेल्पफुल रहेगा और ऐसे ही वीडियो आगे भी देखने के लिए आपके अपने चैनल UNIQ MEDICINE को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों आपसे मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सेफ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, वंदे मातरम।